and welcome everyone to the lecture 27 of this ht1 plus css complete course so आज की इस वीडियों हम प्रोजेक्ट 3 देखने वाले हैं अपने इस कॉर्स का और इसके नेक्स वीडियों में आप इसका सॉलीशन में बताना वाला हूं चलिए आज की स्वीडियों को स्टार्ट करते हैं और यहां प्रोजेक्ट पर यहां पर मैं इसको फूल विंडो में कलमट करूंगा और यहां पर आप देख सकते कि मैंने एक हेडिंग ली है और इसमें मैंने कुछ टेक्स डाला हूँ है यह सब जो टेक्स्ट है मैं आपको दिस्क्रिप्शन में भी प्रोबाइट करा दूगा और आप अगर चाहें तो विकिपीडिया से भी इसको कॉपी कर सकते हैं मैंने वाई से उठाया हुआ है इसको और यहां पर मैंने उनकी फोटो लगाई हुई है और इसमें मैंने बॉडर रेडियस दी है इसके बाद मैं मैंने उनके टाइम लाइन भी लिखी होई है यह भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोबाइट करा दूगा आप यहां पर देख सकते हैं मैंने बहुत सारी चीजे लिखी होई है और यहां पर देख सकते हैं कि मुझे यहां पर एक कुछ बोल्ट टेक्स्ट भी देखन को मिल रहा है इसके बाद मैंने टू नो मोर के आगे मैंने क्लिक मी पर पढ़ाय हुआ है इस पर जैसे में क्लिक करूँगा तो मेरा नेक्स्ट विंडो में Wikipedia का लिंक खुल रहा है आप देख सकते हैं यहाप पर यह मेरा Wikipedia का लिंक खुल चुका है यह बस यह छोटा सा प्रोजेक्ट है हमारे इस लेक्चर सरी प्रोजेक्ट 3 के लिए और नेक्स्ट विडियों हम इसका सॉल्यूशन भी देखने वाले हैं इतना था इसके उप्रोड के लिए थैंक्यू बाई-बाई